Hello दोस्तों, Hindi Android Tips में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों यह है मेरा नॉर्मल नोटिफिकेशन पैनल, जैसे कि आप देख सकते हैं एकदम सिंपल सा, और यह है मेरा स्टाइलिश नोटिफिकेशन पैनल। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं अपनी फेवरेट एप्लीकेशन को मैंने अपने नोटिफिकेशन पैनल में ऐड करके रखा है। यहाँ से मैं WhatsApp को ओपन कर सकता हूँ, यहीं से मैं यूट्यूब को ओपन कर सकता हूँ और यहीं से मैं अपने क्रोम ब्राउजर को भी ओपन कर सकता हूँ। तो दोस्तों इस ट्रिक को आप भी अपने फोन में यूज कर सकते हैं, अपने नोटिफिकेशन पैनल में अपनी फेवरेट एप्लीकेशन को ऐड कर सकते हैं। तो अगर आप भी इस ट्रिक को यूज करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए और कमेंट करके मुझे बताइए कि ये ट्रिक आपको कैसी लगी। तो दोस्तों इस छोटी सी ट्रिक को यूज करने के लिए आपको एक ऐप डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है बार लॉन्चर। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे आप ओपन करेंगे तो इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर अगर आपको किसी ऐप को ऐड करना है तो दोस्तों सिंपल सा आपको प्लस के आइकॉन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप जो भी एप्लीकेशन को ऐड करना चाहते हैं बस आप प्लस के आइकॉन पर क्लिक कीजिए और एक बार उस ऐप पर क्लिक कर दीजिए। तो दोस्तों ये एप्लीकेशन ऐड हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं ऐसे ही आपको कुछ एप्लीकेशन ऐड करके दिखा देता हूँ। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एप्लीकेशन को ऐड कर लिया है। इस तरह दोस्तों आप कई सारी एप्लीकेशन को अपने नोटिफिकेशन पैनल में ऐड कर सकते हैं और उनके साथ मल्टीटास्किंग कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको और दिखा दूं, अगर किसी को हटाना है दोस्तों आप इस तरह से स्वाइप करके हटा भी सकते हैं। इसे अगर आपको बंद करना है तो आप इस तरह से बंद भी कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत ही कमाल की और एक लेटेस्ट ट्रिक है जिसकी मदद से आप अपने नोटिफिकेशन पैनल को एक अलग लुक दे सकते हैं जो कि देखने में काफी अच्छा लगता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं ये ट्रिक आपको पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको ये ट्रिक पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके मुझे बताइए कि ये ट्रिक आपको कैसी लगी। अगर आप आगे भी इसी तरह के वीडियोस देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you.